सब सिलसिला बाजारों का में आपका स्वागत है। बात करेंगे नॉन agri और agri कमोडिटीज़ की और जानेंगे कि किस कमोडिटी में आप आगे कारोबार करके चल सकते हैं और किस कमोडिटी में आपको मंदी देखने को मिल सकती है। और इन सब पे ज़्यादा जानकारी के साथ हम मार्केट टाइम्स टीवी की मैनेजिंग एडिटर रूपा मेहता जी हमारे साथ जुड़ गई हैं। रूपा जी, बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया।
नॉन agri कमोडिटी से शुरुआत करेंगे, बात करते हैं सोने चांदी की। बता दें कि सोना आज 49,970 पर कारोबार करता दिखा है, वहीं चांदी 55,088 पर कारोबार करती दिखी है। दोनों ही कमोडिटीज में आज बड़ी गिरावट देखने को मिली है। तो रूपा जी, आपको क्या लगता है कि ये गिरावट कहां तक जारी रह सकती है?
देखिए, सोने और चांदी में दरअसल इंटरेस्ट रेट हाइक को लेकर जो एक्सपेक्टेशन है उसकी वजह से हम लगातार इसके अंदर प्रेशर आते हुए देख रहे हैं और इन्फ्लेशन का डर भी देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से लगातार सोना ऊपरी स्तरों से फिसलता हुआ नजर आ रहा है। और अब एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो अभी 26 और 27 में तारीख में जो मीटिंग होनी है उसमें इंटरेस्ट रेट को एक बार फिर से हाई किया जा सकता है 75 बेसिस पॉइंट से, और जिसकी वजह से डॉलर में स्ट्रेंथ आती दिखाई देगी और gold जो है वो प्रेशर में आ सकता है। और उसके चलते हम देख भी रहे हैं कि लगातार सोना $1700।
जी, तो जैसा कि बता दें कि सोने चांदी में गिरावट देखने को मिल रही है, काफी टाइम से ये गिरावट बनी हुई है। बता दें कि सोना आज 49,970 पर कारोबार करता दिख रहा है और वहीं चांदी की बात करें तो चांदी में भी सोने से ज्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। बता दें कि चांदी 55,000 के लगभग ये कारोबार करता दिख रहा है। बता दें 55,088 पर चांदी कारोबार करती दिख रही है। दोनों कमोडिटीज ऐसी हैं कि ये बहुत बड़ी कमोडिटीज है और दोनों में गिरावट है। अगर ये गिरावट जारी रहती है तो आगे जाके और महंगाई इसमें देखने को मिल सकती है। वहीं बात करते हैं अगर आगे और भी कमोडिटीज ऐसी हैं जिनमें बात की जाए तो लगभग नॉन agri कमोडिटीज में 2-3 कमोडिटीज ऐसी हैं जिनमें गिरावट बनी हुई है और इसमें सोने चांदी की तो बात कर ही रहे हैं, कच्चे तेल में भी गिरावट देखने को मिली रही है। तो बता दें कि चांदी जो है उसमें गिरावट है और सोने में भी गिरावट देखने को मिल रही है। तो सोना बता दें 49,970 पर कारोबार करता दिख रहा है, वहीं चांदी 55,088 पर कारोबार करती दिख रही है। crude oil कच्चे तेल की बात करें तो कच्चा तेल भी आज बता दें आपको लगभग 7,956 पर कारोबार करता दिख रहा है। crude oil में भी गिरावट है और जैसे कि crude oil की कच्चे तेल की जो गिरावट है वो भी काफ़ी बनी हुई है। सरकार ने गिरावट को कम करने के लिए भी काफ़ी फैसले ऐसे उठाए हैं जिससे कि ये गिरावट कम की जाए, मतलब कि आगे इसको और इसमें कमी की जा सके, क्योंकि crude oil में एक टाइम पे तेज़ी थी और इसको देखते हुए भी सरकार ने विंडफॉल टैक्स को भी हटाया है और जिससे बहुत ही बड़ी जो कंपनियां हैं उनको भी फ़ायदा हो सकता है।
तो रूपा जी, जैसा कि हम बात कर रहे थे सोने चांदी की, दोनों ही कमोडिटी में गिरावट है और ये गिरावट आगे कहाँ तक जारी रह सकती है, ये भी एक बड़ा सवाल है। आपको क्या लगता है?
अभी गिरावट बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है। सोना नीचे में 1680 से 1660 डॉलर तक लुढ़कता हुआ दिखाई दे सकता है।
जी।
डोमेस्टिक मार्केट में 49,800 से 49,600 का स्तर। और वहीं चांदी की बात करें तो चांदी भी 54,800 से लेकर 54,200 तक नीचे लुढ़कती हुई दिखाई दे सकती है।
जी। रूपा जी, अगर कच्चे तेल की बात करें तो कच्चे तेल में भी गिरावट देखने को मिल रही है। बता दें कि 7,956 पर ही ट्रेड करता दिखाऊ। और वहीं कच्चे तेल में जो गिरावट है उस बात करते हैं कच्चे तेल की, तो उस पर जो विंडफॉल टैक्स लगाया था सरकार ने 3 हफ्ते पहले, उसको भी हटा दिया है। तो आपको क्या लगता है कि कच्चे तेल का बाजार कहाँ तक दिख सकता है?
देखिए, अभी गिरावट जो है आगे कंटिन्यूशन में बनती हुई दिखाई दे सकती है, क्योंकि जिस तरीके से डिमांड कंसर्न देखने को मिल रहा है, टाइट supply है नो डाउट, लेकिन अब डिमांड भी इम्पैक्ट होती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऊपरी स्तरों से बाजार लुढ़कते हुए दिखाई दिए हैं। और अभी के लिए शॉर्ट टर्म में कच्चा तेल थोड़ा सा और फिसल सकता है। जो इसकी रेंज बनती हुई दिखाई दे रही है वो 7800 डॉलर तक है डाउन साइड में, और ऊपर में 8000। और अभी अगर वहीं अगर देखें डोमेस्टिक मार्केट के अंदर भी लेवल जो है वो प्रेशर में ही देखने को मिल रहा है और इंटरनेशनल मार्केट में 100 डॉलर के नीचे मार्केट लुढ़क चुका है। तो ऐसे में ये दबाव कंटिन्यूशन में बनता हुआ दिखाई दे सकता है। बाकी जब फेड की मीटिंग है उसके बाद देखना होगा कि किस तरीके से करेंसी के ऊपर इम्पैक्ट आता है, उसकी वजह से भी आगे चलकर कीमतें प्रभावित होती हुई दिखाई देंगी, लेकिन फिलहाल के लिए गिरावट देखने को मिल सकती है।
जी, तो जैसा कि रूपा जी ने बताया कि कच्चे तेल में अभी आगे भी गिरावट देखने को मिल सकती है। बात करें अगर नेचुरल गैस की रूपा जी, तो ये 628 पर कारोबार करता दिखा है, इसमें हल्की तेजी देखने को भी मिली है। तो नेचुरल गैस का बाजार आगे कैसा देखने को मिल सकता है?
देखिए, नेचुरल गैस में भी आगे जो है प्रेशर जो है वो देखने को मिल सकता है। जिस तरीके से अभी फिलहाल मार्केट में हम ट्रेंड बनते हुए देख रहे हैं, सभी नॉन agri कमोडिटीज में ऊपरी स्तरों पर प्रेशर जो है वो देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में नेचुरल गैस भी जो है बहुत ज्यादा सस्टेनेबिलिटी नहीं दिखाई देती, लेकिन हाँ निचले स्तरों पर एक अच्छी खासी रिकवरी जरूर आई है, क्योंकि supply की दिक्कत की वजह से एक बार हमने इसको फिर से उठते हुए देखा है। और अब यहाँ पर 640 तक मैक्सिमम एक अपसाइड हो सकता है कि बना रहे, वहां से 640 के ऊपर अगर सस्टेन करेगा तब लंबी तेजी में जा सकता है, अदरवाइज यहाँ से फिसलता हुआ भी दिखाई दे सकता है।
जी रूपा जी, अगर बेस मेटल की बात करें और बेस मेटल पे नजर डालें तो कॉपर आज 623 पर ट्रेड करता दिखा है, वहीं इसमें गिरावट देखने को मिली है। और जिंक बता दें कि 274 पर ये ट्रेड करता दिखा है, एल्यूमिनियम भी 208 पर ट्रेड करता दिखा है। इन तीनों ही कमोडिटी में गिरावट देखने को मिल रही है। तो बेस मेटल का बाजार कैसा दिखने को मिल सकता है, क्योंकि ये गिरावट आगे क्या जारी रह सकती है या कुछ बाजार इसका उठेगा आगे जाके?
देखिए, अभी गिरावट जो है वो जारी रह सकती है क्योंकि लगातार प्रेशर जो है हमें बेस मेटल्स के ऊपर भी देखने को मिल रहा है। रीजन ये है कि चाइना की तरफ से अभी demand काफी इम्पैक्ट हुई है, जिसकी वजह से प्राइसेस दबाव में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं और अब ये कंटिन्यूशन में भी रह सकती है। तो मुझे लगता है कि कॉपर जो है वो एक बार 600 के नीचे लुढ़क सकता है और जिंक में भी गिरावट जो है वो बनी रह सकती है। तो फिलहाल के लिए base metal short term strategy अभी सभी मार्केट जो है वो डाउन में दिखाई दे रहा है और जिंक भी नीचे में 268 से लेकर 264 तक जाती हुई दिखाई दे सकती
जी रूपा जी, मेरा नॉन agri कमोडिटीज में आपसे आखिरी सवाल ये रहेगा कि इंट्राडे में क्या कुछ करके चला जा सकता है, कौन सी नॉन agri कमोडिटी में ऐसी कमोडिटी है जिसमें आगे मुनाफा रहेगा?
है। देखिए, अगर इंट्राडे की बात करें तो अभी फिलहाल के लिए मुझे लगता है कच्चा तेल और सोने चांदी में बिकवाली करके चला जा सकता है।
जी रूपा जी, यहाँ रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद बात करेंगे agri कमोडिटीज की।